जय माता दी दोस्तों, world best magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, सपने कभी भी यूं ही नहीं आते हैं। स्वप्न शास्त्र की माने तो ये शुभ और अशुभ या जीवन में आने वाले परिवर्तनों का संकेत होता है। इसी तरह सपने में दिखने वाली चीज़ों का भी अलग-अलग अर्थ होता है। चलिए इस वीडियो के माध्यम से हम जानते हैं कि अगर आपको सपने में maa durga दिखाई दें या सपने में maa durga की मूर्ति दिखाई दे या आपके सपने में maa durga से संबंधित चीज़ें दिखाई दें तो इन सब का क्या मतलब है, ये मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारा YouTube channel world best magic subscribe नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें और साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, स्वप्न शास्त्र के अनुसार हमें जो भी सपने दिखाई देते हैं वह दृश्य हमारे जीवन से जुड़ा होता है और हमारे भविष्य में होने वाली घटनाओं का संकेत देता है। परिस्थिति के अनुसार सपने में देवी देवता देखना, सपने में भगवान देखना या सपने में maa durga को देखना शुभ और अशुभ संकेत लेकर आता है। चलिए हम जानते हैं कि अगर सपने में आपको maa durga के दर्शन हो जाएं तो इसका क्या मतलब होता है। यदि कोई व्यक्ति हताश है, दुखी है और बुरे समय से गुजर रहा है, इस स्थिति में जब उसे सपने में maa durga दिखाई दें तो उसका अर्थ ये है कि उसके हताश का कारण अब दूर होगा, यानी कि बुरा समय जल्द ही समाप्त होगा और भविष्य में खुशहाली का शुभारंभ होने वाला है। और यदि कोई व्यक्ति पैसे के लेन देन में फंसा हुआ है या सिर पर दरिद्रता होने का संकेत है और इस स्थिति में उस व्यक्ति को सपने में maa durga के दर्शन होते हैं तो इसका अर्थ ये है कि दरिद्रता का संकट और पैसों की लेन देन में फंसे हुए आदमी को अब राहत मिलने वाली है। और यदि किसी व्यक्ति की तबीयत हमेशा खराब रहती है और इलाज कराने पर भी बीमारी दूर ना हो और इस स्थिति में उस व्यक्ति को सपने में maa durga दिखाई दें तो इसका अर्थ ये है कि उस व्यक्ति की बीमारी जल्दी दूर होगी। सपने में maa durga को लड़ते हुए देखने का मतलब यह है कि किसी भी परिस्थिति का सामना करने के लिए अब आप पूरी तरह से तैयार हैं। साथ ही सपने में माता दुर्गा को लड़ते हुए देखने का मतलब एक शुभ संकेत है, क्योंकि वह व्यक्ति अपने दुश्मनों को पराजित करके जीत हासिल करेगा। यदि किसी व्यक्ति का मनोबल कम हुआ हो, कोई चीज़ करने में उसे डर लगता हो और इस स्थिति में उसे सपने में maa durga के दर्शन हो तो इसका मतलब ये है कि उस व्यक्ति का मनोबल बढ़ेगा और जिस बात से उसे डर लगता है वह डर भी दूर होगा।
और यदि आपके सपने में maa durga का मंदिर दिखाई दे तो इसका मतलब ये है कि maa durga हम पर बहुत ही खुश हैं और हमें आशीर्वाद दे रही हैं। सपने में maa durga की मूर्ति देखने का मतलब ये है कि माता आप पर नज़र रखे हुए हैं, जिससे आप पर होने वाली कठिन परिस्थिति दूर करने में वह आपके साथ खड़ी हैं। माता दुर्गा का आशीर्वाद आपके साथ है, इसीलिए आपको भयभीत होने की आवश्यकता नहीं है। यदि आपको सपने में माता दुर्गा क्रोधित दिखाई देती हैं तो यह एक अशुभ संकेत होता है, क्योंकि आप जाने अनजाने में कुछ गलत कर रहे हैं, जिसके चलते दुर्गा माँ आपसे नाराज हैं और आपको जल्द ही अपनी गलती सुधारने के लिए सपने में maa durga क्रोधित दिखाई दी हैं। इसलिए आप अपनी गलती को जल्द ही सुधार लें ताकि आपके ऊपर maa durga का आशीर्वाद बना रहे। दोस्तों, सपने में देवी दुर्गा का दिखना अत्यंत ही शुभ होता है। यदि आपको देवी दुर्गा लाल रंग के वस्त्रों में मुस्कुराती हुई दिखाई दें तो समझ लीजिए कि आपकी लाइफ में कुछ अच्छा होने वाला है। ये किसी भी क्षेत्र में हो सकता है। अगर आप अविवाहित हैं तो आपकी शादी हो सकती है और यदि आपके संतान नहीं है तो आपको संतान सुख की प्राप्ति हो सकती है। वहीं अगर आप बेरोजगार हैं तो आपको रोजगार भी मिल सकता है। स्वप्न शास्त्र के मुताबिक अगर देवी भगवती शेरों पर सवार दिखाई दें तो यह भी एक तरह का शुभ संकेत होता है। इसका अर्थ होता है कि आपके जीवन में चल रहा खराब समय जल्द ही खत्म होने वाला है। जल्द ही आपका समय बदलेगा और आपकी लाइफ में सब कुछ बेहतर होगा। लेकिन स्वप्न शास्त्र कहता है कि यदि देवी दुर्गा आपको सफ़ेद या काले रंग के वस्त्र में दिखाई दें या रोते हुए या दुखी दिखाई दें तो यह एक शुभ संकेत नहीं होता है, इसे अशुभ संकेत माना जाता है। इसका अर्थ होता है कि आपका खराब समय शुरू होने वाला है। ऐसे में बेहतर ये होगा कि आप देवी भगवती का स्मरण करें और शुभ कार्य करें ताकि खराब वक्त से निपटने में हिम्मत मिले। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।